आपको भी आपके Nordification Panel में इस तरीके से Looking for Incomplete Download इस तरीके से होता है, तो आप इसे कैसे हटा सकते हैं, इसका मतलब क्या है, आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगा, देखो यहाँ पे आपके YouTube Application के अंदर यहाँ पे क्या हुआ होगा, यहाँ पे क्या हुआ होगा कि आपने कोई भी वीडियो है, डाउनलूड पे लगा दी होगी, ठीक है, और वीडियो डाउनलूड पे लग जाती है, तो वह incomplete बताय था, अगर वो डाउनलूड नहीं होती है, ठीक है, तो बोच चेक करने के लिए, आपको यहाँ पे यू पे क्लिक करना है, यहाँ पे आप पर इस तरीके से कर लेना है जैसे में आपको बताया और है यहां से कुछ मत कीजिए अगी इस तरीके आप करने के बाद यहां से आ राएं इसे हटाने के लिए आपको फिर क्या करना है यहां आपको अपने यूटयू एप्लिकेस्ट को दबा के रखना है यहां से इसे आपको F 있으 stop करना है फिर यहां पे चोलिगाइच का डाटा में कहार गाइच और टोटा कर देना है तिक यह याप और यहीrich तरीके से यह आप कर देंगे उसके बाद देखो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे जब यूटूब पर तो यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम है 101 परसेंट ठीक हो जाएगी ठीक है 101 परसेंट ठीक ही हो जाएगी फिलाल इस वीडियो में लेता हूं बताकि ऐसे लिए की वीडियो कमेंट पर जरू बताईए जहन